दोस्तों, Current Affairs के इस रिवीजन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग 1 अप्रैल से लेकर 10 अप्रैल तक के जितने भी Current Affairs के क्वेश्चंस बने हैं उन सबका रिवीजन करेंगे। ये मॉक टेस्ट के फॉर्मेट पे होगा और इसमें मैं आपको क्वेश्चंस दिखाता जाऊंगा, आप लोग भी उसका आंसर देते हुए चलेंगे, क्योंकि मैं ये सारे क्वेश्चंस आपको पहले भी करवा चुका हूँ। ये एक रिवीजन वीडियो है। तो पहला प्रश्न बनेगा कि कलिंग रत्न सम्मान 2021 जो है ये किसे प्रदान किया गया है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में ए बी सी डी में क्या सही होगा ये चीज़ लिखकर बताएं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Vishwabhushan Harichandan को ये अवार्ड दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं। और ये विश्वभूषण हरिचंदन हैं कौन? ये इस समय आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है। आंध्र प्रदेश के बारे में जानें तो इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 में, इसकी कैपिटल का नाम है विशाखापत्तनम और वहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आंध्र प्रदेश के जो नेशनल पार्क हैं उसकी लिस्ट भी दे रखी है, लेकिन ये सब कुछ आप पीडीएफ से रिवीजन करेंगे जिसको मैं टेलीग्राम पर शेयर करूँगा। इसके बाद में बना है कि हाल ही में यूपीआई पर बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी कौन सी बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, जल्दी से पहले आप लोग कमेंट करके बता दें, option number C will be the right answer कि फ़ोन पे ऐसी कंपनी बनी है जिसने कि बिलियन ट्रांजैक्शन, 1 बिलियन से भी ज़्यादा ट्रांजैक्शन पूरे कर लिए हैं। इसका फ़ोटो भी देख सकते हैं कि, अ, फ़ोन पे पहली ऐसी कंपनी बनी है जिसने कि 1 बिलियन ट्रांजैक्शन जो है मार्च में पूरे कर लिए हैं। फ़ोन पे के बारे में देख लेते हैं। समीर निगम इसके सीईओ हैं और इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है। क्वेश्चन है कि हाल ही, हाल ही में लॉन्च करी गई पुस्तक Manohar Parrikar brilliant mind simple life, brilliant mind simple life किसके द्वारा लिखी गई है? तो आंसर हो जाएगा इसको नितिन गोखले ने लिखा है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका एक फोटो भी देख सकते हैं, लिखा भी है इस पुस्तक में, नितिन गोखले के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। नितिन गोखले का फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न बना है कि अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता एवं खदान कार्य सहायता दिवस किस दिन मनाया जाता है? So right answer will be option number D, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यानी कि 4 अप्रैल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये every year fourth of April को, फोर्थ ऑफ अप्रैल को मनाया जाता है। Option number D will be the right answer. इसके लिए वर्ष 2021 की जो थीम है वो हो जाएगी पर परजर्वेंस पार्टनरशिप एंड प्रोग्रेस।
सो गाइस अगला क्वेश्चन बनेगा इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, ठीक है, किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा every year fifth of April को मनाया जाता है। Option number D will be the right answer. Question बनेगा नेशनल मैरीटाइम डे प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, हर एक क्वेश्चन का बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं किया जाएगा क्योंकि एक रिवीजन वीडियो है, एक मॉक टेस्ट वीडियो है। हम इन सब चीज़ों को डिटेल में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C fifth of April, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फोटो भी देख सकते हैं कि नेशनल मैरीटाइम डे हर साल 5 अप्रैल को मनाया जाता है और इस बार नेशनल मैरीटाइम का अट्ठावनवां संस्करण जो है ये लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन बनेगा उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश के बाद में शादी के लिए जबरन धर्मांतरण कराने पर जो कानून पारित करने वाला देश का तीसरा राज्य कौन सा बना है? So guys right answer will be Gujarat. Gujarat जो है ये जबरन धर्म परिवर्तन करने के लिए जो शादी कराने का जो कानून होता है उसको पारित कर दिया है। इससे पहले यूपी और मध्य प्रदेश इस कानून को पहले भी पारित कर चुके हैं। क्वेश्चन बनेगा किस ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी ने मियामी ओपन 2021 का जो टेनिस का महिला एकल का खिताब है उसको दूसरी बार जीत लिया है? सो गाइस यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एस्ले बार्टी। एस्ले बार्टी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसने मियामी ओपन 2021 में टेनिस का जो महिला ओपन का खिताब है उसको जीत लिया है। So guys right answer will be option number A. Ashleigh Barty का फोटो देख सकते हैं, ये एक और फोटो देख सकते हैं जिन्होंने ऐसा कारनामा किया है। अब अगर देखें मियामी ओपन में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है, तो उसको जीता है ह्यूबर्ट ने। तो ह्यूबर्ट हुरकेज ने इसको जीता है। ह्यूबर्ट का फोटो भी देख सकते हैं जिन्होंने मियामी ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। आगे चलते हैं। पहली बार निजी क्षेत्र की एक विशेषज्ञ को सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड, इंग्लिश में जिसको बोलते हैं पब्लिक इंटरप्राइजेस सिलेक्शन बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। उन नई अध्यक्ष का नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा Mallika Srinivasan. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनको हाल ही में P E S B P E S B का नया अध्यक्ष बनाया गया है। Option number D will be the right answer. इसमें आप देख सकते हैं Mallika Srinivasan first private sector specialist to be appointed as chief of P E S B, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन बनेगा कि भारत का पहला पूरी तरीके से विद्युतीकरण भारतीय रेलवे जोन कौन सा बना है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो पश्चिम मध्य रेलवे है ये भारत का पहला ऐसा जोन बना है जिसमें कि 100% इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो चुका है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख के इस्तीफे के बाद में किसे वहां का नया गृह मंत्री बनाया गया है? तो सी आंसर सही हो जाएगा, दिलीप वलसे पाटिल को बनाया गया है महाराष्ट्र का नया गृह मंत्री। तो यहाँ पर आप इनका फोटो देख सकते हैं दिलीप वलसे पाटिल का, जिन्हें महाराष्ट्र का नया गृह मंत्री बनाया गया है। क्वेश्चन बनेगा, किस महिला अभिनेता के प्रमुख भूमिका में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए एस ए जी अवार्ड्स 2021 जो है जीत लिया है? तो हाल ही में एस ए जी अवार्ड्स दिए गए हैं और इसको जीतने वाली महिला का नाम बना, नाम है Viola Davis. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। वियोला डेविस ने महिला कैटेगरी में ये जो अवार्ड है जिसको एस ए जी अवार्ड 2021 के नाम से जाना जाता है, एस ए जी का फुल फॉर्म होता है स्क्रीन एक्टर्स गिल्ड अवार्ड। हाल ही में ये अवार्ड प्रदान किए गए हैं और इसको महिला कैटेगरी में जीता है वियोला डेविस ने। वियोला डेविस का एक फ़ोटो, फाइल फोटो देख सकते हैं, पुराना फोटो है। इस बार ये जो अवार्ड है इसके 27वें संस्करण को आयोजित किया गया था। और अगर इसमें बात करें पुरुष अभिनेता कौन से हैं जिन्होंने इसको जीता है, तो आंसर हो जाएगा चैडविक बोसमैन। चैडविक बोसमैन जो पुरुष अभिनेता हैं उन्होंने इस अवार्ड को जीता है। महिला कैटेगरी में वियोला डेविस ने इसको जीता था। क्वेश्चन बना जाए, माई मदर माई हीरो पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो माई मदर माई हीरो पुस्तक के लेखक का नाम है doctor Achyut Samant. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस पुस्तक को हाल ही में उपराष्ट्रपति श्री वेंकैया नायडू ने लॉन्च किया है। क्वेश्चन बनेगा, वर्ष 2021 में 30वां जीडी बिरला पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो जीडी बिरला पुरस्कार इस बार सुमन चक्रवर्ती को दिया गया है। इनका एक फ़ोटो देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, डिटेल में सारी चीज़ों को मैं पीडीएफ में शेयर करूंगा। टेलीग्राम से आपको पीडीएफ मिलेगा, इसको आप लोग डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम पर मैं इसका पीडीएफ शेयर करूंगा। किस देश ने जानवरों के लिए दुनिया की पहली कोविड वैक्सीन जिसका नाम है कार्नीवैक्स सी ओ वी को विकसित किया है? तो आंसर हो जाएगा रूस ऐसा करने वाला पहला देश बना है जिसने जानवरों के लिए एक वैक्सीन को डेवलप किया है। क्वेश्चन बनेगा, वन धन विकास केंद्रों को सक्रिय करने के लिए किसने संकल्प से सिद्धि अभियान की शुरुआत करी है? तो संकल्प से सिद्धि नाम से ये जो अभियान है इसको ट्राइफेड ने शुरू किया है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा।
भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में इस चीज़ की घोषणा करी गई है कि justice N V Ramana, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि justice N V Raman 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 को अड़तालीसवां चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। वर्ष 2021 का sports star of the decades reward किसे दिया गया है? तो option number B MC Mary Kom इसका राइट आंसर हो जाएगा। एमसी मैरी कॉम, जिनका कोई फ़ोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनको sports star of the of the decade पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है। फोटो भी इनका देख सकते हैं। हाल ही में बीसीसीआई के एंटी करप्शन यूनिट एसीयू का प्रमुख किसे बनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा Shabbir Hussain Sekhadam Khandwala. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। शब्बीर हुसैन सेखादम खंडवाला को हाल ही में बीसीसीआई के एंटी करप्शन यूनिट एसीयू का चीफ बनाया गया है। इनका एक फ़ोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिनको हाल ही में बीसीसीआई का चीफ बनाया गया है। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट का नाम है सौरभ गांगुली, वाइस प्रेसिडेंट का नाम है राजीव शुक्ला, सेक्रेटरी का नाम है जय शाह और बीसीसीआई की जो मेंस टीम है उसके कोच हैं रवि शास्त्री और विमेंस कोच जो हैं उनका नाम है वूरकेरी रमन्ना। दोस्तों, राजस्थान के किसान हैं जिनका नाम है श्री कृष्ण सुमन ने साल भर आम देने वाला एक पौधा विकसित किया है। इस पौधे का नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है सदाबहार। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। राजस्थान के किसान हैं जिनका नाम है श्री किशन सुमन। नाम भी याद रखना, किसी किसी क्वेश्चन में सिर्फ नाम आपसे पूछा जा सकता है। उन्होंने एक ऐसा पौधा विकसित किया है जो कि पूरे वर्ष, चाहे गर्मी हो, बरसात हो, सर्दी हो, आम की पैदावार करेगा। तो सदाबहार इसका नाम रखा गया है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न बनेगा कि केंद्र सरकार ने अंबेडकर जयंती के दिन अवकाश की घोषणा करी है, यह दिन किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा एवरी ईयर 14 अप्रैल को यह दिवस मनाया जाता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने अनाउंस किया है कि जो अंबेडकर जयंती का दिन है 14 अप्रैल का, इस दिन अब हॉलीडे घोषित कर दिया गया है, अवकाश का दिन ये मनाया जाएगा। तो यहाँ पर भारतीय संविधान के जो पिता कहे जाते हैं अंबेडकर जी की जयंती जो है हर साल 14 अप्रैल को मनाई जाती है। अगर इस बार की बात करें तो इस बार 14 अप्रैल को इनकी 130वीं जयंती मनाई जाएगी, जिसके अवसर पर अब अवकाश की घोषणा भी कर दी गई है। अब एग्ज़ाम में अगर आप देखोगे तो भीमराव अंबेडकर जी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस एग्ज़ाम में आजकल पूछे जाते हैं, तो उन सबको भी जल्दी से देख लेते हैं कि भीमराव बाबा साहब अंबेडकर का मूल नाम भीमराम, भीमराव रामजी अंबेडकर था। इसके अलावा 1990 में उन्हें भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है, जिसको बोलते हैं भारत रत्न, दिया गया था। कब दिया गया था? 1990 में। ठीक है, मैं अंबेडकर जी की जो समाधि स्थल है उसको चैत्या भूमि के नाम से जाना जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है। डॉक्टर साहब ने कौन-कौन से राजनीतिक दलों का गठन किया है? भारतीय रिपब्लिकन पार्टी, स्वतंत्र labour party, scheduled caste federation, इन सभी का इन्होंने गठन किया है। इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन हैं, जैसे कि आ, इनकी पुस्तकें कौन-कौन सी हैं, तो ये सब भी है, लेकिन इसको आप टेली, टेलीग्राम से इसका पीडीएफ जब मैं शेयर करूँगा तो वहाँ से इसको पढ़ लेना, क्योंकि यहाँ पर अभी हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। ऑनलाइन निवेश प्लेटफॉर्म जिसका नाम है पेटीएम मनी ने कहाँ पर अपना एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट केंद्र स्थापित किया है? तो आंसर हो जाएगा ये जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट केंद्र है इसको पुणे में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। ओएनजीसी का नया चेयरमैन और एमडी किसे बनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा Subhash Kumar. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि सुभाष कुमार को ओएनजीसी का नया चेयरमैन और एमडी बना दिया गया है। इसका एक फोटो भी देख सकते हैं, सुभाष कुमार का ओएनजीसी के नया चेयरमैन और एमडी बनाया गया है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में पहले स्थान पर कौन सा देश आया है? तो आंसर हो जाएगा कि आइसलैंड जो है लगातार बारहवीं बार इस इंडेक्स में पहले स्थान पर आया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा कि आइसलैंड लगातार बारहवीं बार इस इंडेक्स में पहले स्थान पर आया है। इस इंडेक्स में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश कौन सा है? अफगानिस्तान। तो ये चीज़ भी एग्जाम में आपसे पूछी जाए तो आप इसको बता सकते हैं। Prime time for real time 2021 नाम से जो रिपोर्ट है किसने लॉन्च करी है? तो आंसर हो जाएगा ए सी आई वर्ल्ड वाइड के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है, जिसका नाम है prime time for real time 2021 नाम की रिपोर्ट को इसके द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं prime time for real time, prime time for real time, इसको ए सी आई वर्ल्ड वाइड के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है।
क्वेश्चन बनेगा कि prime time for real time 2021 report के अनुसार डिजिटल पेमेंट के मामले में वर्ष 2020 में पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो आंसर है कि चीन को भी पीछे छोड़कर भारत जो है डिजिटल पेमेंट के मामले में पहले स्थान पर रहा है। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसका एक फोटो भी देख सकते हैं। स्पीड से आगे बढ़ते हैं। इसमें टॉप के तीन देश कौन से हैं? इंडिया पहले स्थान पर है, चाइना दूसरे और साउथ कोरिया तीसरे स्थान पर आता है। हाल ही में एक इंश्योरेंस कंपनी जिसका नाम है डिजिट इंश्योरेंस ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? आंसर हो जाएगा Virat Kohli. Option number A will be the right answer कि हाल ही में विराट कोहली को डिजिट इंश्योरेंस कंपनी ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो डिजिट इंश्योरेंस के चेयरमैन का नाम है कमलेश गोयल, इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है विजय कुमार और इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु कर्नाटका में स्थित है। क्वेश्चन बनेगा कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, विश्व वन्यजीव दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा एवरी ईयर तीन मार्च को। हर साल तीन मार्च को, एवरी ईयर तीन मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फोटो भी आप देख सकते हैं। अगर इसकी हम लोग थीम देखें तो इसकी थीम है forest and livelihoods sustaining people and planet, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है कि भारतीय रेलवे ने वर्ष 2020 और 21 के दौरान कितने किलोमीटर इलेक्ट्रिफिकेशन करके सबसे अधिक विद्युतीकरण का रिकॉर्ड बना दिया है? तो लॉकडाउन के समय पर सबसे ज़्यादा विद्युतीकरण हुआ है 6000 किलोमीटर से भी ज़्यादा का। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसका एक फ़ोटो। आगे चलते हैं। 100 मेगावाट की क्षमता वाला भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र, India's biggest floating solar power plant कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो तेलंगाना इसका राइट आंसर हो जाएगा। तेलंगाना में इसको स्टैब्लिश किया गया है। यहाँ पर आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। आगे चलते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस, इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर दो अप्रैल को ये दिवस मनाया जाता है। Option number B will be the right answer. इसका एक एक फोटो भी देख सकते हैं। वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो विषय है वो है the music of words, the music of words इसका पूरा फुल विषय हो जाएगा। वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे, विश्व autism awareness day every year किस दिन मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा दो अप्रैल को, सेकेंड ऑफ अप्रैल को, सेकेंड ऑफ अप्रैल को। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा दो अप्रैल को हर साल वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। इसका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं।
क्वेश्चन बनेगा कि कर्मचारी राज्य बीमा निगम employees state insurance corporation ESIC के डायरेक्टर जनरल कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा Mukhmeet S Bhatia. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा मुखमीत एस भाटिया को ईएसआईसी का नया डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका एक फोटो देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में किसके द्वारा तैयार की गई है? इस रिपोर्ट में आइसलैंड, अभी हमने डिस्कस किया था कि पहले स्थान पर है और अफगानिस्तान सबसे लास्ट में है। तो इस रिपोर्ट को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF जो है तैयार करता है। क्वेश्चन है कि ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें भारत को जो रैंक मिली है वो मिली है 140, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हैं लिखा है इंडिया जो है स्लिप्स 28 प्लेसेस टू 140, 156 देशों की लिस्ट में इंडिया को ये स्थान प्राप्त हुआ है। और इस बार इस रिपोर्ट का 15वां संस्करण जारी किया गया है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। चूँकि इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने लॉन्च किया है तो डब्ल्यू ई एफ के बारे में समझते हैं। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है, फाउंडर का नाम है क्लाउस स्वैब और फाउंडेड की गई थी जनवरी 1971 में। प्रश्न बनेगा कि किस राज्य सरकार ने महेंद्रगिरी को राज्य के दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया है? तो आंसर हो जाएगा ओडिशा सरकार ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओडिशा सरकार ने हाल ही में महेंद्रगिरी को दूसरी सबसे ऊंची चोटी के रूप में नामित किया है। ओडिशा का जो पहला बायोस्फीयर रिजर्व है उसका नाम है सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व, तो ये आपको याद रखना है। हाल ही में सेंटर फॉर हैप्पीनेस जिसका नाम है आनंदम का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो हाल ही में आईआईएम जम्मू में आईआईएम जम्मू में एक सेंटर फॉर हैप्पीनेस आनंदम नाम से एक सेंटर को हाल ही में वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इस तरीके से आप देख सकते हैं उद्घाटन किया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा शांतिर ओग्रोसेना 2021 नामक एक नौ दिव, नौ दिवसीय अभ्यास किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा ये जो शांतिर ओग्रोसेना 2021 नाम से एक सैन्य अभ्यास है, इसको बांग्लादेश में आयोजित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। खास बात यह है कि इंडिया भी इस सैन्य अभ्यास में पार्टिसिपेट करेगा। अगर देखें इसकी थीम की तो इसका जो थीम है वो है रोबस्ट पीस कीपिंग ऑपरेशंस, ये इसका थीम हो जाएगा।
फिर क्वेश्चन बनेगा कि फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के लिए BRICS chamber of commerce and industries के वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा सृष्टि जुपुदी। सृष्टि जुपुदी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनको इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ठीक है, आगे चलते हैं। एक अप्रैल 2021 को कितनी लेन वाला, लेन वाला भारत का पहला एक्सप्रेसवे दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे शुरू कर दिया गया है? तो हाल ही में दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे को शुरू किया गया है, जिसमें कुल चौदह लेन है। कितनी? चौदह लेन है। अब दिल्ली से मेरठ का जो रास्ता है मात्र 45 मिनट में पूरा किया जा सकता है, जिसके लिए पहले ढाई घंटे का समय लगता था। ये जो एक्सप्रेस वे है ये 96 किलोमीटर लंबा है और इसमें कुल मिलाकर चौदह लेन हैं। क्वेश्चन बनेगा कि वर्ष 2019 का दादा साहब फाल्के अवार्ड किसे, कौन सा संस्करण था? तो आंसर हो जाएगा ये जो दादा साहब फाल्के अवार्ड था ये इक्यावनवा संस्करण था। Option number B will be the right answer. इसमें आप देख सकते हैं दादा साहब फाल्के अवार्ड जो ये संस्करण था इसका इक्यावनवा संस्करण हाल ही में प्रदान किया गया है। वर्ष 2019 का जो दादा साहब फाल्के अवार्ड है ये किसे दिया गया है? आंसर हो जाएगा रजनीकांत को दिया गया है। तो option number A will be the right answer कि वर्ष 2019 का जो दादा साहब फाल्के अवार्ड है वो फेमस एक्टर रजनीकांत को दिया गया है। 2018 में यही पुरस्कार फेमस अभिनेता अमिताभ बच्चन को दिया गया था। साथ ही साथ में दादा साहब फाल्के को भारतीय सिनेमा का जनक कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने 1913 में भारत की सबसे पहली full length feature film Raja Harishchandra का निर्माण किया था। सबसे पहले ये जो पुरस्कार है 1969 में देविका रानी को दिया गया है। एवरी ईयर उत्कल दिवस या ओडिशा दिवस, ओडिशा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर एक अप्रैल को ये ओडिशा दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसको उत्कल दिवस के रूप में भी हम लोग जानते हैं। आगे चलते हैं, प्रश्न बनेगा कि वर्ष 2020 का सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले। हाल ही में डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को वर्ष 2020 का जो फेमस सरस्वती सम्मान है वो दिया गया है। 101% एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है। शरण कुमार लिम्बाले का फोटो देख सकते हैं, सरस्वती सम्मान की सील्ड देख सकते हैं, सो that आपको लंबे समय तक ये याद रहे।
अच्छा, इनको इनकी कौन सी पुस्तक के लिए दिया गया है? सबसे पहले तो ये समझो कि जो शरण कुमार लिम्बाले हैं ये एक मराठी लेखक हैं और इनको इनकी पुस्तक जिसका नाम है सनातन, सनातन नाम की पुस्तक के वजह लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। और ये जो पुरस्कार है सरस्वती सम्मान, ये के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रदान किया जाता है। फिर प्रश्न बनेगा नेम्स ऑफ द विमेन पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर हो जाएगा जीत थाइल जो हैं, Jeet Thayil, option number D will be the right answer कि जीत थाइल जो हैं ये नेम्स ऑफ द विमेन पुस्तक के लेखक हैं। ठीक है, ये देख सकते हैं जीत थाइल की पुस्तक names of the women. Question बनेगा forest governance by indigenous and tribal peoples नामक रिपोर्ट किसके द्वारा लिखी गई है? आंसर हो जाएगा इसको, इस रिपोर्ट को हाल ही में F A O food and agriculture organisation के द्वारा रिलीज किया गया है। तो इसका एक फोटो भी देख सकते हैं, forest governance by indigenous and tribal people, इस रिपोर्ट को हाल ही में रिलीज किया है एफ ए ओ ने।
खोल दो।